Hello and welcome to Techinfo YT. तो प्रीवियस वीडियो में हमने यहाँ पर जो है नेक्स्ट कनेक्ट और नेक्स्ट apis देखा था, जिसमें हमने यहाँ पर इस टेस्ट का एग्जांपल देखा था और यहाँ पर एक रिस्पॉन्स भी हमारे पास आ रहा था। इसी तरीके से हमने क्या किया था, गेट और पोस्ट दोनों ही मेथड यहाँ पर देखे थे नेक्स्ट कनेक्ट की मदद से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो भी apis हम क्रिएट करने वाले हैं उसको हमारे फ्रंट एंड पर कैसे यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि हम क्या कर रहे थे, अगर प्रीवियस एग्जाम्पल यानी मिनी प्रोजेक्ट में भी आपने देखा होगा तो हमारे पास क्या था, यूज़र का फोल्डर था और इसके अंदर हमारे पास एक इंडेक्स की फाइल थी और यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, जेसन प्लेस होल्डर से जो है यूज़र का डेटा जो है फेच करा के ला रहे थे। अब हमारे पास क्या है, हमारे पास खुद का जो नेक्स्ट का एपीआई है, यहाँ पर एपीआई के अंदर कुछ डेटा हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर अभी हम सिंपल सा एक प्लेन रिस्पॉन्स सेंड कर रहे हैं। तो अब मान लीजिए हमारे पास कोई फाइल है या फिर हमारे पास कोई डेटाबेस है, तो डेटाबेस का तो मैं आगे एग्जाम्पल बता दूंगा आपको। अभी फ़िलहाल हम क्या करेंगे, मान लीजिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक न्यू फाइल क्रिएट कर दें, फाइल नहीं या फिर एक एरे क्रिएट कर देंगे, क्योंकि फाइल करेंगे फिर इसमें इंपोर्ट करो, उससे अच्छा हम एक एरे ही यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं और इसका नाम मैं रखता हूँ यूज़र्स, और ये यूज़र्स का एरे बन चुका है। अब इसके अंदर हमारे पास है ऑब्जेक्ट्स, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर लेता हूँ। जैसे कि नेम यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, मैं नेम में यहाँ पे रखता हूँ techinfoyt, last name भी ऐड कर सकते हैं या फिर ईमेल कर देंगे हम, कुछ भी यहाँ पर डमी सा ले लेता हूँ मैं, test at test dot com, और यहाँ पर हम कॉन्टैक्ट नंबर भी लिख सकते हैं, तो फ़ोन लिख देता हूँ मैं। और फ़ोन के अंदर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि one two three four five six, ये रैंडम सा हमने यहाँ पर ऐड कर दिया। इसी तरीके से मैं इसकी मल्टीपल कॉपी कर देता हूँ दो से तीन बार, वन टू थ्री फोर कर देते हैं, ठीक है। और इसका नाम हम चेंज कर देते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूँ यूट्यूब एक्स वाई जेड, मैं डमी सा नाम दे रहा हूँ सिर्फ आपको समझाने के लिए, आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम इसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे हम कर देंगे एक का नाम चैनल, सिली से नेम है बट स्टिल हमको सिर्फ यहाँ पर चेक करना है कि कैसे हम यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए हम क्या करेंगे, इस गेट के रिस्पॉन्स में जो है यहाँ पर इसको जो है पास करा देंगे। तो यूज़र हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सेंड में डायरेक्टली जो है ये यूज़र का एरे जो है यहाँ पे पास करा देंगे। तो इतना लिख के हम इसको सेव कर लेते हैं। सेव कर लिया हमने। अब चलते हैं हम वापस और फिर से जो है हम यहाँ पर यूआरएल हिट कराएंगे टेस्ट का। तो रिफ्रेश करें इसको जस्ट, तो देखिए यहाँ पे हमारे पास डेटा आ चुका है। तो हमारे पास एरे आ चुके हैं जिसके अंदर हमारे पास जीरो पोजीशन पे techinfoyt है, फर्स्ट पोजीशन पे यूट्यूब, सेकंड पे एक्स वाई जेड और थर्ड पे चैनल। आपने जो भी नाम लिखा होगा तो यहाँ पर ये शो करेगा। अब इस डेटा को हमको क्या करना है, हमारी फ्रंट एंड एप्लीकेशन पर शो कराना है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारे पास एक डेटा है, या फिर मैं एक, एक स्टेप बैक जाता हूँ और स्लैश यूजर्स पर जाता हूँ, तब हमारे पास क्या है, यहाँ पर टेबल शो होगा पूरा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पर हमारे पास लिस्ट जो है शो रेयर्स पर क्लिक करूंगा तो देखिए हमको रिडायरेक्ट करता है सिंगल यूजर की तरफ। तो ये हमने जो है मिनी प्रोजेक्ट में देखा था। अब हमको क्या करना है, हमारे पास जो रेस्ट एपीआई में डेटा है इसकी मदद से हम जो है सेम चीज़ करने वाले हैं। तो चलते हैं वापस विजुअल स्टूडियो कोड पर और एपीआई के अंदर तो हमारे पास अभी सब कुछ सही से काम कर रहा है, क्योंकि देखिए हमारे पास यूज़र्स हम जो है शो करा रहे हैं। और पोस्ट यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ क्योंकि पोस्ट की अभी हमको ज़रूरत नहीं है। सिंपल हम जो है यूज़र को जो है गेट करने वाले हैं। अब हम क्या करेंगे, पेजेस के अंदर देखिए यूज़र ऑलरेडी हमारे पास, तो ये थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट कर सकता है, तो हम एक न्यू फोल्डर बना देंगे। और यहाँ पे मैं करता हूँ टेस्ट यूज़र, इसका नाम रख लेता हूँ क्योंकि थोड़ा रिलेटेबल नाम रहेगा तो आपको समझ में भी आएगा। टेस्ट यूज़र का मैंने फोल्डर बनाया, इसके अंदर मैं क्या करूँगा, एक न्यू फाइल बनाऊंगा index.js के नाम, और इसके अंदर आपको क्या करना है, एरो फंक्शन बना देना है इसको। तो रिएक्ट का एरो फंक्शन हम यहाँ पर इसको बना देंगे। और मेक श्योर आप क्या करें, इस आई को जो है कैपिटल कर लें, अब सही है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक हेडिंग ऐड कर देंगे, डेटा फ्रॉम नेक्स्ट एपीआई, इतना लिख के हम इसको सेव कर लेते हैं और पेज को जो है साइड में ओपन भी कर लेते हैं। तो मैंने किया यहाँ पे यूज़र के बदले अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेस्ट यूज़र ऐड कर देंगे। तो test user, make sure spelling सही हो वरना ये काम नहीं करेगा। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास आ रहा है डेटा फ्रॉम नेक्स्ट एपीआई। और हम क्या कर देंगे, इसको लेआउट में भी रैप कर देंगे। तो इस डिव के बदले हम क्या करते हैं, यहाँ पे लेआउट कंपोनेंट ऐड कर देते हैं। तो मेक श्योर आप उस पर क्लिक करें तो ये ऑटो इंपोर्ट भी हो जाएगा। इतना लिख के हम सेव करते हैं और टाइटल हमको ऐड करना पड़ेगा वरना एरर आएगा। तो टाइटल हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं और मैं लिखता हूँ टेस्ट यूज़र एपीआई, इतना लिख के मैंने सेव करा। वापस चलता हूँ तो देखिए हमारे पास टाइटल है टेस्ट यूज़र एपीआई और यहाँ पर हमारे पास कंटेंट है। हेडर और फुटर हमको बाय डिफ़ॉल्ट लेआउट की मदद से जो है मिल रहे हैं। अब यहाँ पे हम क्या कराएंगे, यहाँ पर प्रिंट कराएंगे। तो इस एक्सपोर्ट के बाद में हमको क्या करना पड़ेगा, गेट स्टैटिक प्रॉप्स का फंक्शन एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एक्सपोर्ट, फिर आगे हमको लिखना है डिफ़ॉल्ट, और डिफ़ॉल्ट में हमको जो है यहाँ पर फंक्शन का नाम लिखना है। तो फंक्शन हमारे पास क्या रहेगा, फंक्शन का कीवर्ड, फिर उसके बाद में गेट स्टैटिक प्रॉप्स, और ये फंक्शन है। और हमको क्या करना है, यहाँ पर ट्राई कैच ब्लॉक का इस्तेमाल करना है, ट्राई कैच। और यहाँ पे हम एक वेरिएबल बना देंगे कॉन्स्ट, और यहाँ पे हमको क्या करना है, उसका नाम देना है। जैसे कि मैं लिखता हूँ यूज़र डेटा, या फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पर डायरेक्टली जो है डेटा को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप करली ब्रेसेस में जो है डायरेक्टली डेटा लिखें। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप चाहे तो इस फंक्शन को एसिंक भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इसको एसिंक कर देता हूँ क्योंकि मोस्टली जो है एसिंक डेटा रहता है तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएंगी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे अवेट। अवेट क्या करना है, हमको एक्सियोस का इस्तेमाल करना है। तो मेक श्योर इसको ऊपर इंपोर्ट भी करें। अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है तो आपको जो है पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो हमने प्रीवियस एग्जांपल्स में देखा था तो ऑलरेडी हमारे पास एक्सियोस इंस्टॉल है। इस पर क्लिक करूंगा तो ऊपर ये इंपोर्ट भी हो जाएगा। और इसके बाद में हमारे पास है गेट का मेथड। गेट के अंदर हमको जो है यूआरएल ऐड करना है। अब यूआरएल कौन सा ऐड करेंगे अब, तो यूआरएल में हमारे पास यहाँ पर से देखिए जो टेस्ट के लिए हमने यूआरएल बनाया है सेम उसी को कॉपी करना है।
और यहाँ पे आपको जो पेस्ट कर देना है, क्योंकि यूआरएल हमारा क्या है, यहाँ पर लोकल होस्ट है। और यहाँ से आप जो डिफ़ॉल्ट को हटा दें, डिफ़ॉल्ट की हमको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ऊपर हमने मेन कंपोनेंट को जो डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट दिया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको जो है सेंड करा सकते हैं। तो सेंड कराने के लिए आपको पता होगा हमको रिटर्न कराना पड़ता है। रिटर्न क्या कराना पड़ते हैं, प्रॉप्स। यहाँ पे प्रॉप्स के अंदर हम क्या कर सकते हैं, यूज़र का एक वेरिएबल बना देंगे यूज़र्स, और उसके अंदर हम जो है डेटा को ऐड कर देंगे, डेटा। अब इसको हम जो है डिस्ट्रक्चर कर सकते हैं हमारे कंपोनेंट में। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूजर्स, ये जो प्रॉप्स में है आप उसको डिस्ट्रक्चर करें यहाँ पे, और हम क्या कराएंगे यहाँ पर पी टैग के अंदर जो है इसको लिस्ट करा सकते हैं। तो पी के अंदर मैं क्या करता हूँ, पहले इसकी लेंथ चेक कर लेते हैं हम। तो आपको क्या करना है, यूजर्स डॉट लेंथ की प्रॉपर्टी आपको ऐड कर देना है। इतना लिख के हम सेव करते हैं, चलते हैं वापस, और ये रही हमारी एप्लीकेशन। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास डेटा आ चुका है। अब यहाँ पे लेंथ बता रहा है फोर की। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एरे का इंडेक्स जीरो से शुरू होता है और थर्ड तक हमारे पास शो हो रहा है, यानी कि टोटल फोर डॉक्यूमेंट्स है। तो यहाँ पर हमारे पास फोर शो हो रहा है। और मैं क्या करता हूँ, इसको कंटेनर में ऐड कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से यहाँ पर दिखाई दे। एक डिव ले लेंगे हम यहाँ पर ऊपर, क्योंकि बूटस्ट्रैप भी ऑलरेडी हमारे पास इंस्टॉल है। अगर आपके पास नहीं है तो आपको जो है उसकी लिंक हेड टैग में ऐड करना है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लास नेम ऐड कर देना है, और इसकी क्लास नेम हम कर देंगे कंटेनर की। और इसके अंदर इसको रैप कर दे तो थोड़ा सा हमको लेफ्ट एंड राइट साइड से थोड़ा मार्जिन मिल जाएगा। इतना लिख के आप सेव करें तो देखिए यहाँ पर हमको बराबर से लेफ्ट एंड राइट साइड से मार्जिन मिल रहा है। अब हम क्या कराएंगे, यहाँ पर इसको प्रिंट करा देंगे। तो यहाँ पे हमको इसको प्रिंट कराना है, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे यूजर्स, फिर उसके बाद में आपको डॉट लिखना है। डॉट क्यों लिख रहे हैं हम, क्योंकि इसको मैप कराना है। हमारे पास मल्टीपल यूजर आ रहे हैं, उसमें से हम जो है सिंगल को एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो आई होप आपको जो है मैप मेथड आता होगा। अब इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, पी के अंदर भी इसको प्रिंट करा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ user dot name, simply name ही रखेंगे हम। उसके बाद में हम क्या कराएंगे, यहाँ पर उसके आईडी के बेस पे जो है हम यहाँ पर क्लिक इवेंट भी फायर कर देंगे। तो यहाँ पे हम की भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा की और यहाँ पर यूज़र डॉट नेम लिख देता हूँ मैं, क्योंकि आईडी हमने अभी क्रिएट नहीं किया ना। तो एक काम करते हैं हम पहले इंडेक्स में जो है आईडी भी ऐड कर देते हैं। तो टेस्ट है ना हमारे पास, इसमें हम जो है आईडी की फील्ड भी जो है ऐड कर देंगे और मैं इसको आईडी दे देता हूँ वन। सेम उसी तरीके से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर भी जो है मैं ऐड कर दूंगा और इसकी आईडी हम कर देंगे टू, इसकी भी आईडी हम कर देंगे थ्री, क्योंकि हमको आईडी के बेस पे इसको गेट भी करना है, इसलिए हम जो है यहाँ पर आईडी ऐड कर रहे हैं और यहाँ पे फोर। इतना लिख के हम इसको सेव कर लेते हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप रिस्पॉन्स चेक करेंगे, डेटाबेस की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर एपीआई का रिस्पॉन्स हम रिफ्रेश कर देंगे तो यहाँ से हमको आईडी भी मिलेगा। देखिए आईडी, नेम, ईमेल और फ़ोन। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर शो कराना है। तो ऑलरेडी हमने आधा कोड लिख चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए टेस्ट यूज़र का फोल्डर है, उसके अंदर हमारे पास है यूज़र डॉट आई डी। अब की भी बराबर से हमारे पास आएंगी। इतना लिख के हम सेव कर लेते हैं, वापस आते हैं एप्लीकेशन पर। तो देखिए सारा डेटा हमारे पास आ रहा है और ये फोर आ रहा है ना, तो आप इसको यहाँ पर कुछ टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, टोटल यूजर्स कुछ इस तरीके से लिख लेंगे तो यहाँ पर हमको शो करेगा। देखिए टोटल यूज़र फोर है, यहाँ पर techinfoyt, YouTube, X Y Z और चैनल।
अब मुझे क्या चाहिए कि मैं इस पर क्लिक करूँ तो यहाँ पर जो है इसके न्यू पेज पे हमको शो होना चाहिए इसकी सारी डिटेल। सारी डिटेल्स में हमारे पास अभी क्या है, ईमेल है और फ़ोन नंबर है। आप चाहे तो एडिशनल इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ को जो है ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसके क्लिक इवेंट पे जो है यहाँ पर एक्शन फायर करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमको यूज़ राउटर लगेगा, हमको यहाँ पर इंपोर्ट करना पड़ेगा यूज़ राउटर। तो इंपोर्ट और करली ब्रेसेस के अंदर हमको जो है यहाँ पर ऐड करना है, कहाँ से, नेक्स्ट स्लैश राउटर के अंदर से, और इसमें से हमको चाहिए यूज़ राउटर का फंक्शन। तो यहाँ पे आप लिखे यूज़ राउटर और इसको एक वेरिएबल के अंदर आप जो है स्टोर कर दे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कॉन्स्ट और यहाँ पे मैंने लिखा router equal to use router, और ये फंक्शन है तो मेक श्योर आप इसको फंक्शन बना ले। अब हम क्या करेंगे, इस पी के ऊपर जो है ऑन क्लिक का इवेंट रखेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ऑन क्लिक, जैसे इस पर क्लिक हो तब क्या करो, यहाँ पर हम शो करा सकते हैं। तो पैरेंथेसिस, उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है करली ब्रेसिस के अंदर जो है राउटर डॉट पुश का मेथड इस्तेमाल करेंगे। तो राउटर डॉट पुश, पुश के अंदर हमको जो है बैकटिक यूज़ करना है। क्यों बैकटिक यूज़ करना है, क्योंकि हमारे पास इसमें आईडी रहेंगी। और इस बैकटिक के अंदर हमको क्या करना है, यहाँ पर यूआरएल देना है। तो मेन हमारा क्या है, यूजर्स है, यूजर्स नहीं टेस्ट यूजर है ना, टेस्ट यूजर, और उसके बाद में हमारे पास है आईडी। तो आईडी को हम कैसे लिखते हैं, टेम्पलेट लिटरल्स में लिखेंगे। तो यहाँ पे आपको लिखना है यूजर डॉट आईडी, तो ये हमको उस आईडी पे रिडायरेक्ट करेगा। तो इतना लिख के आप इसको सेव कर लें। सेव करने के बाद एक बार एप्लीकेशन पर चलते हैं और यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन रिलोड हो चुकी है। और अगर मैं यहाँ पर अभी क्लिक करूँ तो हमको एरर शो होगा क्योंकि हमारे पास आईडी का कंपोनेंट नहीं है। तो देखिए यहाँ पर यूआरएल में अगर आप देखेंगे तो आईडी सक्सेसफुली जो है गेट हो रही है। मैं दूसरे वाले पे क्लिक करके एक बार चेक कर लेता हूँ। तो हम यहाँ पे करेंगे यूट्यूब पर, तो देखिए सेकंड वाली आईडी हमको रिसीव हो रही है। अब हमको क्या करना है, इसके लिए कंपोनेंट बनाना है ताकि हम जो है डिस्प्ले करा पाएँ। तो इस टेस्ट यूजर के अंदर हम क्या करेंगे, आईडी के लिए जो है यहाँ पर एक फाइल बनाएंगे। तो आईडी के लिए हमको ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ता है और यहाँ पे हम ऐड करेंगे I D dot J S F C E, और यहाँ पे इसका नाम चेंज कर ले आप, जैसे कि यहाँ पे आईडी कंपोनेंट है ना, तो आपको यहाँ से नाम चेंज करना है और इसका नाम आप रख सकते हैं यूज़र आईडी, या फिर यूज़र आईडी ऑलरेडी होगा तो न्यू यूज़र आईडी कर देता हूँ मैं, new user ID. Make sure आप जो है नीचे भी सेम इसी तरीके से इसको एक्सपोर्ट करें। इतना लिख के आप क्या करें, यहाँ पे एक हेडिंग ऐड कर दें। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एच वन, एच वन के अंदर मैं लिखता हूँ सिंगल यूज़र आईडी, और इसको भी हम क्या करेंगे, रैप कर देंगे लेआउट में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, लेआउट का कंपोनेंट में इसको रैप कर देना है। मेक श्योर स्पेलिंग सही हो, यहाँ से करेक्ट कर लें। और एक डिव यहाँ पर भी ऐड कर देंगे ताकि लेफ्ट हैंड साइड से और राइट हैंड साइड से दोनों जगह से हमको मार्जिन मिले। तो यहाँ पे आप क्लास नेम ऐड कर दें, कंटेनर की क्लास हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इसको जो है इसके अंदर हम जो है ऐड कर देंगे। तो इसको ऊपर ढकेल देते हैं और सेव कर लेते हैं।
चलते हैं वापस और इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं और जैसे ये रिफ्रेश हो जाएगा तो एक पर क्लिक करेंगे हम techinfoyt, तो अब हमको ये पेज शो होगा। देखिए सिंगल यूजर आईडी परफेक्टली यहाँ पर शो हो रहा है। अब हमको क्या करना है, इस आईडी के बेस पे जो है इसकी डिटेल्स को जो है फेच करा के लाना है। तो वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी हमको क्या करना पड़ेगा, अलग से जो है आईडी का जो है एपीआई राउट भी बनाना पड़ेगा। तो अभी हमारे पास क्या है, देखिए डायरेक्टली टेस्ट है ना, टेस्ट डॉट जे एस। तो एपीआई के अंदर हम क्या करेंगे, न्यू फोल्डर बना देंगे टेस्ट के नाम से। तो यहाँ पे हमने लिखा टेस्ट और टेस्ट के अंदर हम क्या करेंगे, इस टेस्ट फाइल को जो है मूव कर देंगे। तो यहाँ से मूव कर लें इसको। मूव होने के बाद आप क्या करें, इस फाइल का नाम जो है चेंज कर लें। इसका नाम आप रखें इंडेक्स डॉट जे एस, तो ये रूट पे एग्जीक्यूट होंगी इंडेक्स डॉट जे एस। और कर लें एपीआई को, सही से काम कर रही है नहीं, तो यहाँ पे रिफ्रेश करें तो देखिए बराबर से अभी भी काम कर रही है। अब वो क्या करना है, यहाँ पे आईडी के लिए जो है एक न्यू फाइल क्रिएट करना है और इसका नाम सेम आईडी रखेंगे I D dot J S। और इसमें क्या करना है आपको, आपने जितना भी कनेक्ट का मेथड, और ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक वेरिएबल के अंदर स्टोर है एरे, तो ये भी आपको लगेगा। तो हम यहीं से इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, कॉपी, और ये आईडी का एपीआई राउट है, इसके अंदर पेस्ट करेंगे। अब देखिए हमको क्या करना है, यहाँ पर गेट का मेथड तो है हमारे पास, लेकिन हमको डायरेक्ट यूजर को नहीं भेजना, हमको जो है आईडी के बेस पे जो है यूजर को भेजना है। तो उसके लिए हमको जो है आईडी को गेट करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ आईडी, या फिर डिस्ट्रक्चर कर लेंगे, आईडी ही आ रही है ना हमारे पास। कहाँ से, अब देखिए यूजर अगर इनपुट देगा तो वो एक तो बॉडी से होता है या फिर हेडर से होता है। अब जो यूआरएल में से आएगा वो हेडर में से आएगा, तो हेडर के अंदर हमारे पास क्या होती है, क्यूरी होती है। तो यहाँ पे आपको लिखना है request dot query. Request dot query में हमको आईडी मिलने वाली है और इस आईडी के बेस पे अब हमको जो है फाइंड करना है। हम क्या करेंगे, एक न्यू वेरिएबल यहाँ पे बनाएंगे क्योंकि हमको उसको स्टोर भी करना पड़ेगा। तो सिंगल यूजर के लिए हम यहाँ पर लिख रहे हैं, यहाँ पे देखिए यूजर्स हैं और अभी हमारे पास न्यू वेरिएबल है वो सिर्फ यूजर है। तो क्या करना है, यूजर्स के अंदर से जो है फाइंड करना है। तो फाइंड का मेथड हम इसमें लिखेंगे और फाइंड किस बेस पे करेंगे हम, यूजर के बेस पे, तो हमको मैच कराना पड़ेगा। तो यूजर यहाँ पर हमको मिलने वाला है, तो यहाँ पे हम करेंगे यूजर डॉट आईडी, अगर ये इक्विवेलेंट है जो आईडी हम यहाँ पर रिसीव कर रहे हैं तो उसके। अब क्या करो, यहाँ पर हम जो है रिस्पॉन्स के अंदर सिर्फ जो है यूजर को ऐड कर देंगे। तो ये यूजर कट करके सिंपल आप जो है यूजर लिखें, इतना लिख के आप इसको सेव कर सकते हैं। तो ये हमारा सिंगल यूजर के लिए जो है राउट बन चुका है। अब हमको इसको यूज करना है हमारे फ्रंट एंड पर। तो हमने क्या किया, यहाँ पर देखिए टेस्ट का जो हमारा पेजेस के अंदर है, अब एपीआई को क्लोज कर दें आप वरना कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये देखिए टेस्ट यूजर है हमारे पास, यहाँ पे आईडी का फाइल है, तो इसके अंदर अब हम जो है शो कराएंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर उसको गेट करेंगे सबसे पहले। तो यहाँ पर नीचे एक्सपोर्ट के बाद में आपको क्या करना है, न्यू फंक्शन बनाना है। तो यहाँ पे हम करेंगे एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे एसिंक फंक्शन बनाना है, या एसिंक नहीं भी लिखे तो चलेगा, देन चेन ब्लॉक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एसिंक बेस्ट है तो आप एसिंक का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे हम एक्सपोर्ट लिख रहे हैं एसिंक फंक्शन, फंक्शन का नाम भी आप लिख सकते हैं, तो लिखना ही पड़ेगा क्योंकि हमको यहाँ पर सर्वर साइड प्रॉप्स चाहिए। गेट।
Server side, make sure spelling सही हो वरना काम नहीं करेगा, और सर्वर साइड प्रॉप्स। इसके अंदर हमको जो एक कॉन्टेक्स्ट मिलता है तो यहाँ पे आप लिखे कॉन्टेक्स्ट। इसका नेमिंग कन्वेंशन है, आपको यही फॉलो करना पड़ेगा। इसके बाद में आप ट्राई कैच ब्लॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बना देंगे, उसके अंदर डिस्ट्रक्चर करेंगे डेटा को। और डेटा हमको कहाँ से मिलने वाला है तो उसके लिए हम अवेट करेंगे और एक्सियोस का यूज़ करना है। मेक श्योर आप ऊपर इसको इंपोर्ट भी करें। तो ऑटो इंपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ऊपर इंपोर्ट हो जाएगा। अगर इंस्टॉल नहीं है तो इंस्टॉल कर ले आप सबसे पहले। और उसके बाद में यहाँ पर हमारे पास है गेट का मेथड और यहाँ पर हमको जो है बैकटिक का इस्तेमाल करना है। अब हमारे पास जो यूआरएल रहेगा वो डायनेमिक रहेगा, जैसे हमारे पास ये नॉर्मल है ना, इसके बाद में हमको आईडी यहाँ पर देना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर इतना पेस्ट कर दें और इसके बाद में वापस स्लैश लगाएं और डॉलर यहाँ पर हमको जो है यूज़र आईडी जो है पास कराना पड़ेगा। तो कहाँ से आएंगी, ये आएंगी हमारे पास कॉन्टेक्स्ट से, कॉन्टेक्स्ट डॉट, उसके बाद में हमारे पास होती है क्यूरी, क्यूरी के बाद में हमारे पास है आईडी। अब ये फाइल का नाम आईडी है इसीलिए हम यहाँ पर आईडी लिख रहे हैं, कुछ और आपने लिखा होगा तो आपको वो ऐड करना पड़ेगा। इसके बाद में हमको जो है रिटर्न कराना पड़ता है प्रॉप्स को, तो रिटर्न, और यहाँ पे हमारे पास होते हैं प्रॉप्स। प्रॉप्स के अंदर हमारे पास क्या है, यहाँ पर सिंगल यूजर रिसीव होगा, तो हम यहाँ पे एक वेरिएबल बना रहे हैं यूजर, और उसके अंदर जो भी डेटा आएगा तो उसको उससे फुलफिल करा देंगे। इतना लिख के आप इसको सेव कर लें और यहाँ पे हम क्या करते हैं एक बार चेक कर लेते हैं। तो डिस्ट्रक्चर करें यहाँ पे यूजर को और यहाँ पे हम क्या करेंगे प्रिंट करा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ टैग ले लेता हूँ और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ यूजर डॉट नेम जो है प्रिंट करा देता हूँ, यूजर डॉट नेम। ये लिख के हम सेव करते हैं, चलते हैं वापस एप्लीकेशन पर और यहाँ पर देखिए इसको रिफ्रेश करेंगे तो आई थिंक शो होना चाहिए या फिर एरर, दोनों में से जो भी हमको एक मिल सकता है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास आ रहा है यूजर नेम इज अनडिफाइंड, तो क्यों नहीं हो रहा है एक बार चेक कर लेते हैं। ये है यूजर, यूजर और हमारे पास यूजर है, डेटा एम्प्टी आ रहा है शायद, तो डेटा को हम जो है कंसोल लॉग भी करा सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कंसोल लॉग में चेक कर लेते हैं हम एक बार कि हमको मिल रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैं डेटा को कंसोल लॉग कर देता हूँ, सेव, और इंस्पेक्ट कर दूंगा। इंस्पेक्ट के बाद में हम जो है यहाँ पर कंसोल पे चेक करेंगे कि डेटा आ रहा है या नहीं। इसको हम करेंगे रिफ्रेश और यहाँ पर हमारे पास कुछ भी नहीं आ रहा है रिस्पॉन्स में, तो कंसोल पे कुछ भी मैसेज शो नहीं हो रहा है। यहाँ पर एप्लीकेशन पे देखते हैं हम तो अनडिफाइन हमको बता रहा है, तो हो सकता है कुछ हमारे से और मिस्टेक हो गई उस एपीआई को क्रिएट करने में। तो यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है आइडेंटिकल हो चुका है, हमको इसको इक्विवेलेंट करना है। अगर आइडेंटिकल करेंगे तो नंबर की जगह नंबर ही आना चाहिए, स्ट्रिंग की जगह स्ट्रिंग आना चाहिए, इसलिए यहाँ पर हो सकता है इसकी वजह से हमको एरर दे। तो ये अगर हम यहाँ पर इसको इक्विवेलेंट कर देंगे तब क्या होगा, यहाँ पर स्ट्रिंग और नंबर दोनों को कंसिडर्ड करेगा। इतना लिख के सेव करते हैं, वापस चलते हैं और इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं हम। तो देखिए ओके, तो अब परफेक्टली आ रहा है। तो यही मिस्टेक थी हमारे इसमें। अब हम क्या करेंगे, वापस फ्रंट एंड पर चलते हैं, इसको भी एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे बराबर से शो हो रहा है techinfoyt. हम क्या करते हैं, कोई दूसरा यूजर यहाँ से एक बार सेलेक्ट करके देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक्स वाई जेड क्लिक किया तो देखिए एक्स वाई जेड यहाँ पर शो हो रहा है। तो इसकी बाकी की सारी डिटेल्स भी हम यहाँ पर शो करा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है आईडी टेस्ट यूजर, इसमें हमने सिर्फ नेम प्रिंट कराया था। अब बाकी की चीज़ें भी हम यहाँ पर प्रिंट करा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर इसका फ़ोन है।
और ईमेल है ना, इतना लिख के सेव कर लेते हैं, चेक करते हैं तो यहाँ पर शो होना चाहिए। देखिए नेम, नंबर एंड ईमेल। तो आप इसको जो है और अच्छे से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे लिख लें नेम और यहाँ पर है फ़ोन ना, तो यहाँ पे हम कर देंगे फ़ोन और यहाँ पे ईमेल कर देंगे इसका। तो कुछ थोड़ा सा लुक एंड फील मिलेगा, इतना कोई ख़ास नहीं दिख रहा है, लेकिन फिर भी एक हिसाब से हमको इसकी समझ आ रही है। वापस बैक करते हैं, कोई और सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि वापस से हम techinfoyt करते हैं तो देखिए यहाँ पे नेम, फ़ोन और ईमेल यहाँ पर शो हो रहा है। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर हमारे खुद के रेस्ट एपीआईज यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। खुद के मतलब क्या है, नेक्स्ट कनेक्ट की मदद से या फिर नेक्स्ट एपीआई की मदद से हमको जो मिल रहा है या फिर हम जो बना रहे हैं तो उसको हम इस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। तो इसमें हम जो है डेटाबेस भी देख सकते हैं कि कैसे हम जो है नेक्स्ट कनेक्ट की मदद से जो है डेटाबेस कनेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर क्रड ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है सबसे पहले बेसिक देख लेंगे एग्जांपल कैसे डेटाबेस कनेक्ट कर दें, या फिर हम जो है डायरेक्टली प्रोजेक्ट भी देख सकते हैं। तो अगर आपको कुछ और चाहिए तो आप नीचे ज़रूर कमेंट करें। इस वीडियो में हमने इतना ही देखना था, तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।